बर्माला रेलवे लाइन का दूसरा चन आराम हो गया है अब 50 गाम के प्रभापतों को मुआज़ा मिलेगा अब तक इसके तहट 3 गामों के प्रभापतों को 11 क्रोड रुपे के चेक माटे गए हैं बर्माला रेलवे लाइन का दूसरा चन आरम हो गया है अब 50 गाम के प्रभापतों को मुआज़ा मिलेगा अब तक इसके तहट 3 गाम के प्रभापतों को 11 करोड रुपे के चेक बांदे गए हैं पहले चन में चैनित 10 गाम के प्रभापतों को मुआज़ा राशी बित्रित करन पचास गाउं के प्रभावितों को मुआबजा परदान करने की कवायत शुरू कर दी गई है बानुपली, बारी बर्माला, रेलबी लाइन के दूसरे चर्ण के सर्वे के तहट प्रभावितों को मुआबजाराशी के चेक बांटने की प्रक्रिया शुरू कर दी है भू अर्जन अधिकारी रेलबी एमम तहसिलदार बिलासपुर जैगोपल शर्मा ने खेरिया लखाला और बैहल के प्रभावितों को 11 करोड के मुआबजाराशी के चेक बांटने दूसरे चरंड के सरवे में बैहल से लेकर बैरी बरमाला तक करीब 50 गाउं के प्रभावितों को मुआबजार दिया जाना है जिसमें 3 गाउं के प्रभावितों को मुआबजाराशी दी जा चुकी है ये रेलबे लाइन पंजाब के साथ लगती शीमा पर स्तित जंडोरी से बनेगी और बहाँ पहले टरनल बनाई जाएगी एक जंक्षन जगात खाना में दूसरे ब्लासपर में अलिगर के पास छोटा जंक्षन बनाया जाना प्रस्ताबित है एक जंक्षन ब्यारी और बरमा में भी बनाया जाना है पहले चर्ण के बाद अब दूसरे चर्ण का मौबजा देनी के प्रक्रिया शुरू हो गई है बरमाना तक यह पचास गाउन थे दूसरे चर्ण के उसमें से में तीन गाउन का कॉंपर्टेशन लोगों में बांटा तकरीबन 11 करोड रुपे का तो उसमें बहल पंचाइट और आपका लखाना लखाणा और खावियां यह तीन गाउन का जो आपने अमने कॉंपर्टेश यह तक पहुंचाएंगे इसका पाउस्ट गांट इसका काम है और पीजिसन का काम हिए हम ज़ल्दी इसको पूरा करेंगे और अबेट रहें ज़ल्दी आगे तक पहुंचाएगे इसको